दोस्तों, अगर आपकी Performance Max कैंपेन को चलते हुए 30 से 45 दिन हो गए हैं और अगर आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट मिलने लग गए हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं इधर से लेकर इधर तक, यानी कि लगभग 1 अक्टूबर से लेकर 11 नवंबर तक यहाँ पे जो है इनकंसिस्टेंट रिजल्ट थे, यानी कि बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन थे, कई बार जीरो कन्वर्जन भी थे। पर फिर आप देख सकते हैं कि ग्यारह नवंबर के बाद से यहाँ पे जो है कन्वर्जन बढ़ने लग गए हैं और आर भी बढ़ने लग गया है, यानी कि लगभग एक से डेढ़ महीना लगा इस Performance Max कैंपेन को चलते हुए ताकि वो आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट दे पाए। इसलिए मैंने आपको शुरू में ही कहा कि अगर आपकी Performance Max कैंपेन को चलते हुए 30 से 45 दिन हो गए हैं और आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट मिलने लग गए हैं, तो अब समय इस बारे में विचार करने का कि क्या हमें हमारी पी मैक्स कैंपेन को स्केल करना चाहिए। तो ऑब्वियसली पहला तरीका जो स्केल करने का वो ये है कि बजट बढ़ाना। पर बजट कब और कितना बढ़ाना है, तो जब आपको कंसिस्टेंसी मिलने लग जाए तब आप अपने बजट को बढ़ा सकते हैं। आपको बहुत ही कम डिस्टर्बेंस करते हुए 10 से 20% ही बजट अपना बढ़ाना है, क्योंकि दोस्तों Performance Max कैंपेन बहुत ही ज़्यादा ऑटोमेटेड कैंपेन है, इसमें एकदम से कुछ भी नहीं करना। अगर आप एकदम से बजट बढ़ा देंगे तो आपका जो आर ओ एस आ रहा था वो पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा। तो आपको आर ओ एस को सेफ रखते हुए इसमें आपको बजट बढ़ाना है, तो केवल 20% ही मैक्सिमम आप एक बार में बजट बढ़ाना और फिर एक हफ्ते या 10 दिन तक आप उसमें कोई फर्दर चेंजेस नहीं करना ताकि वो उस बजट के हिसाब से Optimize हो पाए। दूसरा काम आप कर सकते हैं कि नंबर ऑफ एसेट ग्रुप्स आप बढ़ा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 4 एसेट ग्रुप बनाए गए हैं। जब आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट मिल जाए तब आप एक नया एसेट ग्रुप बना सकते हैं और आप उसे टेस्ट कर सकते हैं कि क्या उससे आपकी Performance Max कैंपेन इंप्रूव हो रही है। वैसे तो कोई भी एक नया एसेट ग्रुप बनाना मतलब आपके बजट के ऊपर एक बहुत ज़्यादा लोड डालना है टेस्टिंग का, लेकिन इसलिए आपको बहुत सोच समझ के ही काम करना है। फिर दोस्तों आप इनसाइट्स में जा सकते हैं। इनसाइट्स में आप इनसाइट्स देख सकते हैं लास्ट सेवन डेज़ की और लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ की। हम लास्ट ट्वेंटी एट डेज़ में देखते हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखने वाली ये होगी कि आप सर्च टर्म इनसाइट देख सकते हैं और आप देख सकते हैं कि किन किन कीवर्ड से आपको सबसे ज़्यादा कन्वर्जन आ रहा है। जिस भी कीवर्ड से आपको ज़्यादा कन्वर्जन आ रहे हैं उसके लिए आप एक ब्रॉड मैच वाली सर्च कैंपेन बना सकते हैं यहाँ से वो कीवर्ड्स उठा के, क्योंकि पी मैक्स ने काफ़ी टेस्टिंग करने के बाद आपको ये रिजल्ट शो कर रहे हैं कि कौन से कीवर्ड आपके लिए बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं। इसके अलावा स्केलिंग में ये भी आता है कि आप पी मैक्स का यूज़ करके दूसरी और सप्लीमेंट्री कैंपेन चालू करें, जैसे अभी मैंने आपको बताया एक सर्च कैंपेन, साथ में ही आप एक डायनेमिक सर्च कैंपेन भी चालू कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इनसाइट में आपको एक और बहुत अच्छी चीज़ पता चलती है, वो ऑडियंस इनसाइट में जाके आप देख सकते हैं कि कौन सी ऑडियंस आपके लिए काम कर रही है। इस ऑडियंस का यूज़ करके आप एक सेपरेट में यूट्यूब कैंपेन भी बना सकते हैं और इन ऑडियंस को टारगेट कर सकते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपके वो जो फर्दर यूट्यूब कैंपेन है उसमें आपको और बेहतर रिजल्ट मिल पाएंगे और उसमें आप दूसरे नए यूट्यूब वीडियोस को भी टेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि पी मैक्स कैंपेन में आपको बहुत अच्छे से नहीं पता चल सकता कि कौन सा एसेट आपके लिए बहुत अच्छे से काम कर रहा है, यानी कि कौन सा यूट्यूब वीडियो आपके लिए बहुत अच्छे से काम कर रहा है, पर आप यहाँ की ऑडियंस उठा के एक सेपरेट यूट्यूब कैंपेन बना के आप उसमें अपना यूज़ कर सकते हैं इस ऑडियंस इनसाइट का। अगर दोस्तों आपने पहले से ही कुछ मल्टीपल एसेट्स बना रखे हैं तो आप यहाँ लिस्टिंग ग्रुप में जाके चेक कर सकते हैं कि कौन सा एसेट आपके लिए परफॉर्म कर रहा है। स्पेशली आपको चेक करना है सीटीआर, दूसरा आप चेक कर सकते हैं कन्वर्जन वैल्यू स्लैश कॉस्ट यानी कि आरओएस। इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा एसेट आपके लिए अच्छा परफॉर्म कर रहा है, कौन सा एसेट पिछले सात दिनों में या पंद्रह दिनों में आपके लिए अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो जो एसेट आपके सात दिनों में या पंद्रह दिनों में अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा है या उससे सीटीआर बहुत लो आ रहा है या उसका आरओएस बहुत लो है, तो ऐसे एसेट को आप वापस से बंद कर सकते हैं और जो परफॉर्म कर रहे हैं उन एसेट्स को आप चलने दें और इसके इसी के साथ आप नया एसेट को भी ट्राई कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि Performance Max कैंपेन में जब भी आप चेंजेस करते हैं, एक बार चेंज करने के बाद उसको सात से दस दिन के लिए कंटिन्यूसली चलने दें विदाउट कोई डिस्टर्बेंस। बार बार हर एक दो दिन बाद कोई कोई चेंजेस करना उसमें बिल्कुल भी सही बात नहीं, इससे आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। और अगर आपने अभी Performance Max कैंपेन शुरू करी है तो उसमें मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ तीस से पैंतालीस दिन तक आप उसको अब बिल्कुल मत छेड़ें। और ऐसा नहीं है कि पैंतालीस दिन के बाद छियालीसवें दिन आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, नहीं, लेकिन जो भी आपने बनाई है वो आपको पैंतालीस दिन के बाद या तीस दिन के बाद ये समझ में आने लग जाएगा कि ये सही है या गलत। तो उसके बाद आपको कुछ चेंजेस करने हैं और चेंजेस करने के बाद फिर दस बारह दिन सात दिन के लिए आपको कुछ नहीं करना है। दोस्तों एक और चीज़ आप ये कर सकते हैं कि सेटिंग्स में आके यहाँ बिडिंग में जाके मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू है। अगर आपकी पी मैक्स कैंपेन जो है पहले कन्वर्जन मैक्सिमाइज कन्वर्जन पे चल रही थी अभी तक और आपके 40-50 से ज़्यादा कन्वर्जन आ चुके हैं, तो अब आप इसको मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू पे सेट कर सकते हैं और अपना टारगेट आरओएस भी यहाँ पे डाल सकते हैं। वैसे तो जैसे ही आप इस बॉक्स पे टिक लगाएंगे तो यहाँ पे गूगल खुद ही आपको सजेस्ट कर देगा कि आपका कितना टारगेट आरओएस होना चाहिए। या दूसरी चीज़ आप ये भी कर सकते हैं कि पहले इसको टिक ना करें और बिना टारगेट आरओएस के आप मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू पे करके अपनी Performance Max कैंपेन को फिर से 10 से 15 दिन के लिए चलाएं, उसके बाद अपना टारगेट आरओएस सेट करें। मतलब जब हम कैंपेन शुरू करते हैं तो आपको मैक्सिमाइज कन्वर्जन से शुरू करना है, फिर जब वो optimize हो जाए तो आपको टिक लगा के उसमें कॉस्ट पर एक्विजिशन की वैल्यू वहाँ पे डालनी है जो कि गूगल आपको सजेस्ट कर देगा, नहीं तो आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। और जब इस तरीके से चलते हुए भी 15-20 दिन हो जाएं और कंसिस्टेंट रिजल्ट आने लग जाए, तब आप फिर से इसको अपग्रेड कर सकते हैं और मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू पे लेके जा सकते हैं। मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू पे ले जाने के बाद फिर आप टारगेट आरओएस की वैल्यू अभी ना डालें, अभी इसको कुछ दिन ऐसे ही चलने दें, फिर कुछ दिनों बाद 10-15 दिन बाद आप उसमें टारगेट आरओएस की वैल्यू डाल सकते हैं। तो जैसा कि आप समझ पा रहे होंगे कि मैं हर बार ये कह रहा हूँ कि जो भी चेंजेस कर रहे हैं उसके बाद आपको कुछ दिनों के लिए होल्ड करना है, अपने आप को संभाल के रखना है, कैंपेन को optimize होने देना है और फिर 10-15 दिन के बाद आप दूसरा चेंजेस कर सकते हैं। बजट हमेशा 15-20% के हिसाब से ही बढ़ाना है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एक्स्ट्रा हेल्प चाहते हैं Ecommerce से रिलेटेड कि आप कैसे अपनी Ecommerce सेल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं Google Ads या फेसबुक एड्स का यूज़ करके, तो आप ज़रूर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, जहां पे आप मेरे साथ एक Free Call बुक कर सकते हैं, किस तरीके से हम आपके बिजनेस में आपकी हेल्प कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको pmax से रिलेटेड कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें, उनको ज़रूर हम आगे के वीडियोस में या कमेंट्स में डिस्कस करेंगे।